सर, ये जो आपका मैनिफेस्टो में एक आया हुआ है, उसको मतलब किस तरह से आप मुद्दे के तौर पर ले जा रहे हैं लोगों के बीच में?
हम मोदी जी को उसकी औकात बताना चाहते हैं। कहाँ सरदार वल्लभ भाई पटेल और कहाँ नरेंद्र मोदी, उनका नाम चेंज करके आप अपना नाम रखो जीते जीत, वो किसी भी हिसाब से उचित नहीं है।
हम मधुसुदन मिस्त्री के इस बयान पर बात करें उससे पहले एक बात जान लेते हैं कि नरेंद्र मोदी आज 8 साल से देश के प्रधानमंत्री हैं और ज़्यादा से ज़्यादा कितना वक्त रह लेंगे। एक दिन तो ऐसा आएगा जब वे प्रधानमंत्री पद से हटेंगे और उनकी जगह और कोई प्रधानमंत्री बनेगा। ये बात सब याद रखें कि नरेंद्र मोदी से पहले भी प्रधानमंत्री पद था और आगे भी रहेगा, खासकर तब तक जब तक चुनाव प्रणाली और संविधान की पोल ना खुल जाए। तो यहाँ औकात शब्द नरेंद्र मोदी के लिए नहीं बल्कि प्रधानमंत्री पद के लिए हो रहा है। congress के वरिष्ठ नेता मधुसूदन मिस्त्री के ये अल्फाज दिखाते हैं कि हमारे नेताओं को बोलने के मामले में कितना ध्यान रखने की जरूरत है। पिछले कुछ सालों में हमारे नेताओं की जबान बिगड़ने लगी है और वे जमकर असभ्य शब्दों और अपशब्दों का इस्तेमाल करने लगे हैं। लेकिन मधुसूदन मिस्त्री के इन अल्फाजों ने सोचने पर मजबूर कर दिया कि ये अल्फाज नरेंद्र मोदी के लिए है या फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए है, क्योंकि पिछले कुछ सालों में प्रधानमंत्री पद व्यक्तिगत पद हो गया है, जिसकी वजह से प्रधानमंत्री पद की गरिमा पूरी तरह से खत्म हो गई है। 2017 में congress नेता मणिशंकर अय्यर ने जो शब्द इस्तेमाल किए थे वो आप खुद सुनिए।
जो अंबेडकर जी की सबसे बड़ी ख्वाहिश थी उसको साकार करने में एक व्यक्ति का सबसे बड़ा योगदान था, उनका नाम था जवाहरलाल नेहरू। अब इस परिवार के बारे में ऐसी गंदे बातें कहें, और वो भी जबकि अंबेडकर जी के, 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 के याद में एक बहुत बड़ा इमारत यहाँ उसका उद्घाटन हो रहा है। मुझको लगता है कि ये आदमी बहुत नीच किस्म का आदमी है, इसमें कोई सभ्यता नहीं है, और ऐसे व्यक्ति, ऐसे मौके पर इस प्रकार की गंदी राजनीति की क्या आवश्यकता है।
संविधान और चुनाव तंत्र के लिहाज से प्रधानमंत्री पद का व्यक्तिगत होना बेहद चिंताजनक है और ये दिखाता कि हम फिर से गर्त में जा रहे हैं। नरेंद्र मोदी देश के प्रधानमंत्री जरूर हैं और नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद के मोहताज हो सकते हैं, पर प्रधानमंत्री पद नरेंद्र मोदी या किसी और का मोहताज नहीं होता। तो गरिमा प्रधानमंत्री पद की है, ना कि उस पर बैठे शख्स की। तो यदि आप नरेंद्र मोदी के प्रधानमंत्री रहते उनके कामों की आलोचना करते हैं तो अपने शब्दों का चयन दुरुस्त करना होगा। कहीं ऐसा ना हो कि नरेंद्र मोदी से व्यक्तिगत लड़ाई में आप प्रधानमंत्री पद की इतनी गरिमा खराब कर दो कि कल को आप ही प्रधानमंत्री बनो तो शर्म महसूस करो। ये तो बात हुई विपक्षी नेताओं की। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, तो वे भी बराबर जिम्मेदार है प्रधानमंत्री पद की गरिमा गिराने के लिए। अब आप जानना चाहेंगे कि कैसे है, तो मैं उनके 8 साल की बात नहीं करूंगा, मैं अभी कुछ दिन पहले की तेलंगाना यात्रा की बात करूंगा, जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या बोलते हैं आप खुद सुनिए।
अगर आप मोदी को कितनी ही गालियां दीजिए, हम हजम कर जाएंगे।
भाजपा को गाली दीजिए, हमें कोई समस्या नहीं है, हम तो ऐसे ही बड़े हुए हैं। लेकिन अगर तेलंगाना के लोगों को गाली दी तो लेने के देने पड़ जाएंगे।
लेने के देने पड़ जाएंगे, ये शब्द प्रधानमंत्री के नहीं हो सकते। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को भी सोचना होगा कि वे प्रधानमंत्री रहते हैं कैसे शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि अब उन्हें नहीं भूलना चाहिए कि वे एक नागरिक के साथ साथ देश के प्रधानमंत्री भी हैं, जिसकी गरिमा बनाए रखना उनकी जिम्मेदारी है। यदि वे इस जिम्मेदारी को भूलते हैं तो प्रधानमंत्री पद की गरिमा गिराने के लिए उन्हें भी बराबर का शरीक माना जाएगा।